प्रशनाएंगे उनका एक ही साथ ये उत्तर है कि अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंभीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़ कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में हैं उससे भी ज दॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्व वीलचेयर पर ही रहते हैं और वो उपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थ्राइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉंबिनेशन बागबटी जी के हैं उनका उपयोग करिए उसके लिए सबसे अच्छा वो बोलते हैं चूना खाईए चूना च्छारिये हैं अमलता को कम करता है ज्यादा अमलता बढ़े तो अर्थ्राइटिस होता है तो चूना खाईए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में चाच में पानी में जूस में और एक दिन में अर्थ्राइटिस के पेशन्ट दो ग्राम खा सकते हैं स्वस्था आदमी तो एक ही ग्राम खाए चूना खाईए मैथी दाना लीजिए चा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डंडी होती है सफेद फूल और केसरिया डंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रातरानी भी कुछ लोग कहते हैं यह पेड़के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा चारिये माने जाते हैं जो भी आउशदियां तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं चार-पांच पत्ते पीसिए पीस कर पानी में डालिए खूब उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर ठंडा कर लीजे फिर वही पानी चाय की तरह से चुस्कियां ले लेकर सबेर के खाली पेट पीजे मैंने यह देखा है गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशंट को हफ्ते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है तो यह कहीं भी मिल जाए नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में है तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे सब अप क्लीफ दे रहा है लोगों सुगंदी तो आएगी नीद अच्छी देगा जहां आपका बेडरूम है उसके पीछे जरूर लगा लीजे और उसका पत्ता आपको अर्थराइटिस से मुक्ती देगा और दोनों तरह की अर्थराइटिस और ऑस्टियो दोनों ही खतम होती है इस इसार सिंगार के पत्ते से